पब्लिक टीवी आपकी आवाग कॉंग्रेश के मुख्या राहूल गांधी को भले ही उनके विरोधी तरह-तरह के शब्दों से नवाजते रहें लेकिन वे दिल्ली में एक पत्रकार के लिए उस समय फरिष्टा बन गए जब पत्रकार सडक पर पढ़ाक का रहा रहा था और वहां से निकल रहे राहूल गांधी ने काफिला रुकवा कर पत्रकार को अपनी गाड़ी में बठाया और एमस ले गए मामला दोपैर हुमाई रोड का है कि मूल रूप से जोधपुर के रहने वाले पत्रकार राजेंदर व्यात को कोई वाहन टक करमार कर चला गया और वे सड़क पर गिर गए थोड़ी देर बाद ही कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी का काफिला वहां से निकल ही रहा था कि उन्होंने पत्रकार को सड़क पर घायल अवस्था में देखा और अपना काफिला रुकवा कर खुद नीचे उतरे और अपने सिक्योर्टी वालों की मदद से पत्रकार को अपनी कार में बठाया और सारे प्रोग्राम छोड़कर सीधे एम्स चले गए जहां उनका उप्चार किया गया राहूल गांधी द्वारा किये गए इस कारे की सराहना की जा रही है हाला कि राहूल के साथ गाड़ी में बैटकर वो पत्रकार को ना सिर्फ होशाया बल्कि उसने राहूल गांधी से खुब बात भी की और वीडियो देख कर कहा जा सकता है कि वो इश्वर से राहूल गांधी को आगे बढ़ाने की मांग कर रहा था खेर जो भी हो राहूल गांधी द्वारा किया गया ये कार है अन्य नेताओं और प्रतेक वर्ति के लिए प्रेरना श्रोत बन करता है राहूल गांधी कार में बैठ कर अपने रुमाल से पत्रकार के माथे पर लगा खून भी खुद ही साफ करते रहे ऐसा उन्होंने कई बार किया होगा होगा है सर एक दो वापस पूचाँ हाँ एक दो वापस पूचाँ मेडिया का अद्विक काम मेलोंगा आए यूसको कव्लोंगा आइल संट इड़ तू दो थू माइटीवी चैनल कात दू होड़र डू़र तरन– तरन– टूरब पीन हो गया सर सर सर